Hello friends, welcome to nursing study. आज की वीडियो में हम बात करेंगे हॉट एंड Cold Application के बारे में। तो इसमें हम जानेंगे कि हॉट एंड Cold Application में क्या होता है एंड कौन-कौन से मेथड के through hot and Cold Application जो है वो पेशेंट्स को दी जाती है। तो सबसे पहले हम इसका इंट्रोडक्शन पढ़ लेते हैं कि Hot Application क्या होता है एंड क्यों दिया जाता है एंड Cold Application क्या होता है और क्यों दिया जाता है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का टॉपिक। सबसे पहले बात करते हैं हम Hot Application के बारे में। Hot Application is the application of a hot agent warmer than the skin either in the moist or dry form on the surface of the skin body to relieve pain and congestion. यानी कि Hot Application क्या होता है, हॉट एजेंट्स होता है। हॉट एजेंट मीन्स कुछ भी ऐसी Hot Application मीन्स कुछ हॉट कह लीजिए कि जो स्किन, जो हमारी स्किन होती है, सरफेस होता है, उसको हमारी स्किन को जो है जब वो हॉट फील होता है यानी कि गर्म फील होता है, ठीक है। ये क्यों दिया जाता है? पेन को कम करने के लिए, ठीक है, या फिर किसी भी तरह की कोई कंजेशन हो, पेन हो, उसको कम करने के लिए सरफेस पर यानी कि आपके बॉडी की सरफेस पर, पेशेंट की बॉडी की सरफेस पर ये Hot Application लगाया जाता है टू प्रोवाइड वार्मथ, यानी कि जब पेशेंट जो है कई बार काफ़ी कोल्ड फील करता है, ठीक है, या पेशेंट को ठंड लग रही होती है, तो क्या है हॉट वाटर बैग दिया जाता है ताकि पेशेंट को गर्म फील कराया जाए और उसकी जो ठंड है वो कम की जा सके। To promote the suppuration, to promote the healing, to increase sorry decrease the muscle tone and to soften the exudate. यानी कि क्यों क्यों दिया जाता है ये, यानी कि वार्मथ यानी कि एक गर्म एनवायरनमेंट देने के लिए और किसी भी तरह का कोई सुपरेशन हो उसको कम करने के लिए, ठीक है, और हीलिंग प्रोसेस को प्रमोट करने के लिए और मसल टोन को डिक्रीज़ करने के लिए और सॉफ्टन करने के लिए, ठीक है, एक्सुडेट हो तो उसको सॉफ्टन करने के लिए। तो Hot Application जो है वो क्या है, हॉट एजेंट्स होते हैं जो कि सरफेस, स्किन सरफेस पर लगाया जाता है और क्या है, पेन को कम करने के लिए, कंजेशन को कम करने के लिए, ठीक है, बॉडी को वार्मथ करने के लिए, तो ये सारी चीज़ों के लिए जो है Hot Application यूज़ किया जाता है। उसके बाद आता है Cold Application. Cold Application is the application of the cold agent cooler than the either skin in the moist और ड्राई फॉर्म, ठीक है। जो Hot Application है और Cold Application ये दोनों फॉर्म में होते हैं, यानी कि मॉइस्ट में भी होता है और ड्राई में भी, ठीक है, यानी कि गीला हॉट भी होता है और सूखा हॉट भी होता है। इसी तरह कोल्ड भी जो है वो गीला भी होगा और सूखा भी होता है। तो इसको भी, इसमें भी क्या होता है कि स्किन को क्या है ठंडा करने के लिए इसके लिए यूज़ किया जाता है। तो ये भी क्या है स्किन के सरफेस पर यूज़ किया जाता है और इसको भी reduce pain and body temperature, ठीक है, यानी कि पेन अगर पेशेंट को हो रहा है उसके पेन को कम करने के लिए दिया जाता है, या फिर बॉडी का टेम्परेचर यानी कि जब हाई फीवर हो जाता है तो ये क्या है Cold Application दिया जाता है, जो कि हम अपने जो हम गीली पट्टी रखते हैं पेशेंट के सिर पर, वो क्या होता है, Cold Application होता है, वो भी उसको हम क्यों दे देते हैं, ताकि बॉडी का टेम्परेचर जो है वो कम किया जा सके। And anaesthetize on area and check the haemorrhage, haemorrhage को कम करने के लिए to control the growth of bacteria या फिर बैक्टीरिया की ग्रोथ को कम करने के लिए भी Cold Application जो है वो दिया जाता है। या फिर to prevent the gangrene, to prevent the oedema and reduce the inflammation. तो ये क्या है, पूरा जो है बैक्टीरिया की ग्रोथ से ही रिलेटेड ये सब कुछ है, यानी कि बैक्टीरिया की ग्रोथ को कंट्रोल करने के लिए, चाहे वो गैंग्रीन हो या फिर किसी तरह का कोई पेशेंट को अडीमा हो गया हो या फिर कोई कहाँ कहीं पर स्किन पर इन्फ्लामेशन हो रही हो, तो Cold Application जो है वहाँ पर यूज़ किया जाता है। तो अब हम बात करते हैं कि हॉट एंड Cold Application जो है वो कितने टाइप्स के होते हैं। तो सबसे पहले बात करते हैं हम Hot Application के बारे में। तो इसमें दिया हुआ है क्लासिफिकेशन ऑफ Hot Application. तो इसमें क्या होता है, लोकल होता है और एक जनरल Hot Application होते हैं। लोकल में क्या आता है, ड्राई हीट आता है और मॉइस्ट हीट आता है, ठीक है। ड्राई हीट में क्या क्या होता है, यानी कि जो सूखा गर्म होता है उसमें क्या क्या आता है, हॉट वाटर बॉटल, ठीक है, यानी कि एक बॉटल होती है उसके अंदर हॉट वाटर डाला जाता है और बॉटल क्या होता है, उससे क्या होती है, बॉटल जो है वो गर्म हो जाती है और वो स्किन पर लगाई जाती है। केमिकल हीटिंग बॉटल, ठीक है, इंफ्रारेड रेज, अल्ट्रावायलेट रेज, ठीक है, short wave and diathermy, heat lamps, ठीक है, electric curdles, electrical heating pads. तो ये सारे क्या हैं, ये ड्राई हीट में आते हैं। उसके बाद आता है मॉइस्ट हीट। इसमें क्या आता है, वार्म सॉक्स यानी कि लोकल बाथ हो गया, हॉट फोमिटेशन, ठीक है, यानी कि हॉट कंप्रेस हो गया, ठीक है, poultices and steams, paraffin bath, sitz bath, ठीक है, एक्विथर्मिया पैड। तो ये क्या है, सारे मॉइस्ट हीट में आ जाते हैं। उसके बाद जर्नल में आ जाते हैं। जर्नल हॉट में क्या आता है, इसमें भी दो टाइप्स के होते हैं, dry heat and moist heat. यानी कि ड्राई हीट में क्या होगा, सन बाथ, इलेक्ट्रिकल कर्डल्स या फिर blanket bed. And moist heat में होगा स्टीम बाथ, हॉट पैक, ठीक है, वर्लपूल बाथ या फिर फुल इमर्जन बाथ। तो ये होता है हमारे सभी टाइप्स के Hot Application के अंडर जो सारे जो है टू टाइप्स के होते हैं Hot Application में, लोकल एंड जर्नल। लोकल भी दो तरह का होता है, dry heat and moist, and general भी टू टाइप्स का होता है, ड्राई एंड हीट। दोनों की हमने आप, आपको मैंने बता दिए हैं कि क्या क्या आता है इसमें, ड्राई और हीट में दोनों में, लोकल और जनरल में। और उसके बाद हम बात करते हैं Cold Application में। तो Cold Application में भी दो तरह का होता है, लोकल एंड जर्नल। तो सबसे पहले बात करते हैं हम लोकल के बारे में। इसमें आता है dry cold and moist cold.
ड्राई कोल्ड में क्या होगा, आइस बैग, ठीक है, यानी कि एक बैग होता है वो क्या है, पूरा आइस से बना होता है, यानी कि उसमें जो वाटर होता है वो आइस बन जाती है और वो जो है वो स्किन पर लगाया जाता है। उसके बाद है आइस कूलर, आइस पैक या फिर ice cradle, chemical cold pack, ठीक है, ये आ जाता है हमारे ड्राई कोल्ड में। और उसके बाद मॉइस्ट कोल्ड में आता है ice to suck and cold compress, ठीक है, इवेपोरेटिंग लोशन। तो ये आते हैं लोकल में, ठीक है, यानी कि लोकल के ड्राई एंड मॉइस्ट कोल्ड के बारे में हम जाना। उसके बाद सेकंड टाइप की बात करते हैं हम, Cold Application का सेकंड टाइप है जर्नल। तो जर्नल में भी टू टाइप्स होते हैं, ड्राई एंड कोल्ड। ड्राई में आ जाता है हाइपोथर्मिया, ठीक है, और मॉइस्ट में आ जाता है कोल्ड स्पॉन्जिंग, कोल्ड बाथ या फिर कोल्ड पैक। तो ये होते हैं इसके टाइप्स। तो Hot Application और Cold Application दोनों ही क्या है, टू टाइप्स के होते हैं, लोकल और जनरल। दोनों ही आगे डिवाइड होते हैं टू टाइप्स में, dry hot application and moist hot application. उसी तरह से कोल्ड भी dry cold and moist cold. General भी इसी तरह से ड्राई एंड मॉइस्ट दोनों ही इक्वली डिवाइड होते हैं, लेकिन टाइप्स क्या हैं इनके अलग अलग होते हैं। तो आज मैंने सिर्फ आपको इनके टाइप्स बताए हैं। अगर आपको इससे आगे भी अगर वीडियो चाहिए इनसे रिलेटेड, यानी कि सभी के बारे में कि आइस बैग में क्या क्या होता है, कैसे यूज़ किया जाता है, ठीक है, और Hot Application और Cold Application के क्या क्या जनरल कैसे यूज़ किया जाता है या फिर इसका कॉन्ट्राडिक्शन क्या है, तो सारी चीज़ें अगर आप इसका कंप्लीट एक वीडियो चाहते हैं तो आप मुझे कमेंट कीजिएगा। तो ये मैंने सिर्फ आपको इसका इंट्रोडक्शन दिया है। तो अगर आप लिख सकते हैं, यानी कि अगर आपसे एग्ज़ाम में पूछा जाए तो इस तरह से आप चार्ट बना करके इसको एक्सप्लेन कर सकते हैं, ठीक है। अगर आपको पता है कि आइस बैग में क्या होता है तो आप जो है हेडिंग बना करके इसको आगे एक्सप्लेन कर सकते हैं। तो आज की वीडियो में इतना ही। मुझे कमेंट कीजिएगा कि अगर आपको इससे रिलेटेड पूरा का टॉपिक चाहिए हो तो। Thank you for watching.